तो हेलो फ्रेंस हाई कैसे हैं आप शब माई उप्टी चैनल बेवी ओफेसियल 385 में आपका दिल से स्वागत है तो आप लोगो सबसे पहले महादेब के किरिपाशे मापारबती के किरिपाशे हैपी तीज आप लगो को और हर लेडिज को हमें सासुहाग बना रहें और आज ह करती है यह बर्थ हमारा निर्जला होता है जो कि हमने आज कर रखे हैं और देख सकते हैं यह मैंने सारी डाल रखी हूँ और पूरी मतलब सिंगार करना पड़ता है 16 शिंगार करके ही मापारबती की हम पूजा करते हैं और पूरी सद्धज की पूजा किया जाता है तो यह डाल रखी हुई चूवी जो भी होता है जैसे भी होता है वो मेकप करके तयार बगरा होगी अच्छी तरह से उसके बाद हमें बैठना परता है पूजा आप देख सकते हैं तो उमिद करती हूँ कि ये तीज का बर्त बहुत जने करते होंगे और आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट करके हमें बताईएगा जो हमारे वीडियो कैसे बन रहे हैं और सदा सुहागन का आशिरबाद आप लोग तो जरूर दीजिएगा कमेंट बोक्स में मा परवती जी सब के सुहाग बनाए रखें इसी तरह से और हर साल में एक बार पुजा होता है तो हर लेडिज करती है बहुत अच्छा लगता है तो मैं साम तक अच्छे पुजा करने बाली हूँ वड़िया से पूरी तयार वार के करूंगी तो जैसे जैसे मैं पुजा बने रहे हैं मैं सारे चीजों का आप लोग तो पहुचाते रहोंगे और आप लोग पूरा वीडियो देखते रहे हैं तो दिखिए हमारे अस मेहन दी पास लिया में अच्छों कि यह मैं नई सारी डाल रखी हूं जो कि इसमें डाले जाते हैं और निरजला बर्त करते हैं तो इसमें सोलश शिंगार भी करने परते हैं तो इसलिए हम पूरा आज सोलश शिंगार करके फिर माता पारबत्ती और भूलेनाथ गनेजी के हम पुजा करेंगे तो आगे दिखाते हूं वो और पुजा की समान वेगरा लगा रही हूं कैसे कैसे करना है तो एक समान को मैं सबसे पहले तो सबस अच्छा तो लाग रहा जो मैने मिम्टि का बनाई उना गनेज जी पारवती जी और भोले भावा तो उनको मैं सब आपको दिखाती हूं कैसे convey now रहा हूं और पयों कितना अच्छा लग रहा है तो आपनों कमैंट करके जिरूर अच्छा कमेंट करके बता आएग और यह देखिए बोलिये दिल से हरहर महादेब तो यह देखिए यह हमारे भोले नात जी है और उधर पारवती जी है और इधर देखे गनेश भगवान है जो कि हम बनाए है कि देख सकते हमारे तीनों देखिए इज तीनों है और 現在 मैं समान जुटा रही हूं पूजा करने के लिए सब कुछ तो बहुत कुछ मुझे रखना है यहाँ पर थोड़े बहुत लाई हूँ अभी अभी अब बहुत कुछ करना है तो देखे पहले मुझे सबसे पहले तो इसमें ओम बनाना है मेरे पांस एक ही वह लोटा है तमगा को जो कि मुझे पुजा करना है तो यह इस्टील करना है यह लोटा निकाली हूं बना दिए में अुम बना दिए है अब मुझे इस कलावा बंदना है पल रखना है आम के पत्ति रखना है इसके बाद मैं इसमें पल रखोंगी यह जलना है मुझे तो कि अ तो देखिये गड़ मैंने फाइनली जो है कि यह लाल का प्रयासन के लिए डाल दी हूं और मैं ये कलश तयार कर दिए देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है कलश ये देखिए कर देख सकते हैं तो देख सकते हैं अब धीरे धीरे में सहरा समागरी जुटा रही हूं हूं फोरे बहुत के अश्यांति अच्छ कर देख साथ हां क्या देख से Harm Уव में देख से अवर में और देख सकते हैं तो दो तो जिरूर कमेंड में आच्छे-च्छे कमेंड करके बतागिएगा तो इदो इखरा करता बेड़े चलो करती है रूख कर लिया ठी है अठी है अठी है दाली देने लिए अठी कि लिए उल हीजू कि भाल राओ कुछ जीता है। लाद रिकाओ लाद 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 आनल कवड़ लाद पुरी दिर्ट पुरी लाद कुछो झाल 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 तो हमने पूजा पूरा तियारी कर लिए हैं तो देखिए हमने पूजा पूरा कर लिए हैं तो आप देखिए और बाहर की केम उसे दिखाते हैं तो हमने जैसे ही पूजा शुरू किये बस सब लगा ही रहे थे पूजा का सामान बगारा तो उसी टाइम मेरे हस्पेंड आ गए तो मैं बहुत खुश हो गई क्योंकि वो जो है पूजा में आके हमारे साथ बैठ गए हैं और हमारा पूजा अच्छी तरह से संपून हो गया और बोले नात मा पारवती हमारे पूजे को जो भी कमी अगर हुआ होगा तो गलती-सलती मुआफ कर देंगी और मेरे हस्पेंड थे तो इसलिए मैं ज्यादा वीडियो शूट नहीं कर पाई थी तो इसलिए पूजा बग तो फाइनली मेरा वीडियो पूरा के पूरा आज तीज का बन चुका है और अच्छे तरीका से बन गया है तो मैं वीडियो को यहीं प्यायंड कर देती हूं और उमीद करती हूं कि आप लोगों को यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा क्योंकि यह शुहागन के लि तो आज मैं बहुत खुसों तीज के बर्द करके क्योंकि मेरे पती भी आ गया थे और अच्छी तरह से हमारा कुज़ा हो गया है तो इतना ही पर मैं एंड कर रही हूं वीडियो को और भी काम है मुझे साम का टाइम है तो और भी काम हो है मुझे तो इसलिए मैं एंड कर दे बेटागा कि अपागा कि ये, बाइ!